Hello dear students, today we learn about your English 1 subject and your first lesson is the fox and the grats. ये मैं आपको ये lesson explain करूगी, उसको reading करूगी. आपको भी उसको understand करना है और उसका reading करना है. One day while going for a walk, a hungry fox sees a bunch of gratses. एक दिन एक fox जंगल में टेलने के लिए निकला. तब उसने grats के बंचीज देखे. Slurp yummy grats. वाउ yummy grats. उसके मुँ में तो पानी आ गया. The fox jumped up and tried to reach the grats. Fox ने jump लगाया और बंचीज तक पहुचने का बहुत ज़्यादा ट्राइ किया. पर वो पहुच सका नहीं. The grats are so high. Grats तो उपर थी. I cannot read them. So उसने सोचा अब तो मैं वहाँ तक पहुच सकूगा. नहीं. The fox try again and again. Fox ने बार बार ट्राइ किया. पर वो वहाँ तक पहुच सका नहीं. क्योंकि grats तो उपर थी. I am so tired. I don't think I can get the grats. अब मैं ठक गया हूँ. मुझे अब ये grats नहीं मिलने वाली. The fox gives up. Fox ने छोड़ दिया फिर ट्राइ करना ही. Those grats must be surely be sure. फिर उसने मान लिया कि ये grats सायद खटी होगी. इसके लिए मुझे नहीं मिली. इस chapter में से हमें ये सिखने के लिए मिलता है कि हमें अगर कोई चीज नहीं मिलती है तो हमें बुरा फिल नहीं करना चाहिए. कि हमें ये चीज क्यूं नहीं मिली. मुझे तो ये नहीं मिलेगा. ऐसा फिल नहीं करना चाहिए. हमें सोचना चाहिए कि इसमें हमारी कोई भलाई होगी इसके लिए हमें ये चीज नहीं मिली और हमें ट्राई तो करते ही रहना चाहिए एक्जाम में भी हमारे अगर अच्छे माक्स नहीं आए रिजल्ट कम आया है तो हमें ट्राई तो करना ही है और ट्राइ करते रहना है और आगे बढ़ना चाहे है ऐसे sad होके बैठ जाना नहीं है कि नहीं मेरे marks तो अच्छे आएगी नहीं आने वाली नहीं है ऐसे सोचना नहीं चाहिए ट्राइ करेंगे तो सब कुछ possible है ओके चिल्डन यह फर्स चेप्टर आपको एक्स्पेंग किया वो आपको समझ में आया ना अब आप सेकेंड चेप्टर नेक्स वीडियो में पढ़ेंगे थैंक्यू